Good morning everyone. I hope everyone is well. I am Neeraj from Satluj View Farm and welcome to my YouTube channel. समय समय पे मैं अपने ऑर्चर्ड से अपडेट देता रहता हूँ। जो भी कार्य हम अपने ऑर्चर्ड में करते हैं वो सब आपसे शेयर किया जाता है। जैसा कि अब सर्दियों का समय शुरू हो रहा है तो आने वाला जो समय है वो प्रूनिंग और जो डिफरेंट जो काम होते हैं जैसे फर्टिलाइज़र, खुदाई करना, सबका अलग अलग समय रहता है। तो आजकल सबसे पहला काम जो हमें जो हमारे द्वारा किया जाना चाहिए वह होता है सॉइल टेस्टिंग का। ये काम सबसे महत्वपूर्ण है जो कि मतलब सभी को करना चाहिए, जिसे हम अपने जिसे हम अपना सॉइल मैनेजमेंट आसानी से कर सकते हैं। I will tell everyone the same thing, you must test the soil. तो अगर हम अपने टॉपिक की बात करें तो टॉपिक में जो आज का टॉपिक रहेगा वो होगा ultra high density की जो प्लांटेशन है उसको लेकर कि हम आजकल अपने जो हमारा ऑर्चर्ड है उसमें स्पेस को कैसे फिल कर रहे हैं। और तो आइए जो प्लांट मटेरियल से लेकर जो प्लांटेशन हम कहाँ पे करेंगे तो सबका जो स्टेटमेंट है वो मैं आपसे शेयर करूँगा। Let's go and see. तो सबसे पहले अगर प्लांट मटेरियल की बात की जाए, जो हमारा ultra high density का प्लांट मटेरियल है तो वो इस प्रकार से है जैसे कि आप देख रहे हैं। ये वो प्लांट मटेरियल है जिसे हम अपने ऑफ साइड में जो हम, जो हमारा खाली स्पेस है उसको रिफ़िल करेंगे। और आप जैसे कि देख सकते हैं ये हमारा, हमने खुद तैयार किया हुआ हमारा जो नर्सरी हमने लगाई थी वो प्लांट मटेरियल ये आपके सामने जो आप देख रहे हैं बहुत ही हेल्थी प्लांट मटेरियल है और कई प्लांट की स्ट्रेंथ भी बहुत अच्छी है। तो इसे हम नेक्स्ट मंथ दिसंबर में शिफ्ट करेंगे। ये हमारा कुछ प्लांट मटेरियल है। ये हमने बीज से बीज से हमने इसे लगाया था। तो इसे अब हम शिफ्ट करेंगे और हमें, हम इस जो ये प्लांट मटेरियल है हम इसे कहाँ शिफ्ट करेंगे वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये वो जगह है जहाँ हम इन प्लांट्स को शिफ्ट करेंगे। तो ये हमने जैसे कि आजकल हमने ये गड्ढे बना लिए हैं, ये आप देख सकते हैं। ये हमने यहाँ पे गड्ढे तैयार कर दिए हैं। ये एक तरह से हमारा ऑफ साइड है, ये हमारा रास्ता है और ये हमारा ऑफ साइड है। तो हम इसे यहाँ पे शिफ्ट कर रहे हैं।
और यहाँ पे हमने कुछ लगाए भी है, जैसे कि आप देख सकते हैं ये इनका परफॉर्मिंग, इनकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है। ये हमने पिछली साल लगाए थे। तो ये एक तरह से ऑफ साइड है, यहाँ पे हम प्लांट नहीं लगा सकते हैं कोई भी, क्योंकि ये वॉल है और वॉल में प्लांट नहीं लगाए जा सकते। जैसे एप्पल के प्लांट अगर हम ट्राई करें तो वो वॉल में नहीं लगाए जा सकते, इसलिए हमने जो है ये यहाँ पे शिफ्ट करे हैं कुछ प्लांट। आगे भी मैं आपको दिखाता हूँ कि आगे भी हमने किस प्रकार से अपनी जो प्रेपरेशन है वो करी है। और ये रास्ता है, रास्ते के साथ ऑफ साइड में जो ये वॉल है, हमने यहाँ पे जो हमने ये शिफ्ट करे थे पिछली साल ही हमने शिफ्ट करे, तो आप देख सकते हैं इसकी मोटाई ये। तो इसमें इस साल हम कलम करेंगे और यहाँ पे एक प्लांट बनाएंगे। ये ऑफ साइड है, ये देख सकते हैं आप, ये वॉल है, वॉल का हिस्सा है और वॉल के हिस्से में ये यहाँ पे ये आप देख सकते हैं इसकी मोटाई। अगर इस, अगर हम इतने मोटे प्लांट पे हम कलम करेंगे तो प्लांट हमारा जल्दी एक दो साल में तैयार हो जाएगा। बाकी आगे हम आपको अपनी जो हमारी एक्टिविटी वो दिखाते हैं। और आप ये देख सकते हैं हमने यहाँ भी ये जो हमारे खेत के एज होते हैं वहाँ पे हमने ये काम किया है। ये हम ultra high density एक तरह से करेंगे। ये जो स्पेस रहेगा प्लांट से प्लांट का और जो गड्ढे से गड्ढे का स्पेस है लगभग दो फुट का है। तो ये आप देख सकते हैं ये हमारे खेत का किनारा है। खेत के किनारे में हमने ये गड्ढे किए हैं और ये कोई ज़्यादा बड़ा गड्ढा नहीं है, छोटा सा गड्ढा है। आप देख सकते हैं मेरा हाथ इसमें प्रॉपर जा रहा है, छोटा ज़्यादा बड़ा गड्ढा नहीं किया हमने, क्योंकि हमने यहाँ पे जो है वो जो हम प्लांट मटेरियल है वो वाइल्ड है। वाइल्ड एक तरह से ऐसा है कि जो हमारे जो चुल्ली के प्लांट होते हैं, वो जो मैं आपको थोड़ी देर पहले नर्सरी दिखा रहा था, वो चुल्ली की प्लांट, वो जो चुल्ली की नर्सरी है हमारी, तो हम यहाँ पे चुल्ली पे लगाएंगे। चुल्ली की हम यहाँ पे इसमें चुल्ली का प्लांटेशन करेंगे और उसमें एक दो साल छोड़ के उसको हम ग्राफ्ट करेंगे और एक अच्छा जो है प्लांट हमारे पास यहाँ पे तैयार हो जाएगा। और कुछ हमने यहाँ भी किए, जैसे कि आप देख सकते हैं ये हमारा ऑफ साइड और ऑफ साइड को हमने कवर किया है। हमारे पास इसमें जो है मान लीजिए किसी के पास लैंड होल्डिंग की प्रॉब्लम है, कम लैंड होल्डिंग है, तो वो उसके लिए सबसे अच्छी चीज़ है। वो अपने सारे ऑफ साइड्स को फिल कर सकता है इस प्रकार, जैसे कि हमने भी किया है। तो अगर किसी के पास लैंड कम है और उसे लगता है कि वो नहीं कर सकता है, तो वो इस प्रकार से अगर प्लांटेशन करेगा और तो वो कर सकता है उसमें मैनेज। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हम आजकल आजकल हम यही कर रहे हैं अपने ऑर्चर्ड में।
तो इस प्रकार से आप अपने ऑफ साइड को रिफिल कर सकते हैं और प्रॉफिट ले सकते हैं, क्योंकि सेब तो हमारे पास है ही है। सेब के साथ साथ हमारे पास अल्टरनेट होना चाहिए कुछ भी। अब एक ही एक ही जो हमारी जो एक ही क्रॉप होती है उस पर हम डिपेंड नहीं रह सकते। अब सेब है, सेब पे ही डिपेंड रहेंगे तो कुछ नहीं कहा जा सकता कि फ्यूचर में कहीं आ, मौसम की मार पड़ जाए या कुछ हो जाए तो फिर बड़ा प्रॉब्लम हो जाएगा। तो उससे अच्छा है कि आप मल्टी क्रॉप का काम करें। आपके पास नाशपाती, सेब, चेरी, बादाम, प्लम, ये सब कुछ होना चाहिए, ताकि अगर आपकी एक क्रॉप में आ, आ, अगर वेदर की फेवरेबल कंडीशन ना हो, उससे अगर आपका जो क्रॉप है वो डैमेज हो जाता है तो आपके पास नेक्स्ट ऑप्शन होना चाहिए। इस प्रकार से आप भी कर सकते हैं। इसके लिए ज़्यादा बड़े गड्ढे करने की ज़रूरत नहीं होती है, छोटे छोटे से करिए। वाइल्ड है जो, ये बहुत अच्छा सर्वाइव करता है। तो हमने भी, जैसे मैं आपको दिखा रहा था, प्लांट एकदम से अच्छा अच्छा प्रोग्रेस करेगा। तो इस प्रकार से आप गड्ढा करेंगे, छोटा सा गड्ढा करेंगे और प्लांटेशन के वक्त क्या ऐड करेंगे वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो और इसमें सबसे बड़ी इसमें सबसे बड़ा जो हमारे को एक्टिविटी जो हमारी रहेगी वो होती है प्रूनिंग की। प्लांट तो हम दो फुट पे भी लगा ले, एक फुट पे भी लगा ले, कोई कोई प्रॉब्लम नहीं रहती है। प्लांट लगाने के बाद सबसे जो इम्पोर्टेंट है वो है प्लांट की प्रूनिंग करना। प्लांट आपको कैसे कंट्रोल करना है वो सब कुछ आपको आना चाहिए। तो प्रूनिंग से रिलेटेड भी मैं वीडियो आपसे शेयर करूंगा। एक साल का प्लांट या कोई बड़े प्लांट हो, पाँच साल के प्लांट हो, सबकी प्रूनिंग मैं आपको बताऊंगा कि किस प्रकार आप उसको मैनेज कर सकते हैं और उससे फ्रूट ले सकते हैं। तो तो आने वाले समय में मैं जब भी मैं जो अभी दिसंबर जनवरी का टाइम रहेगा प्रूनिंग का, तो मैं आपको प्रूनिंग बताऊंगा कि किस प्रकार से आप ultra high density जो हमने हमने जो प्लांटेशन करी उसको आप कंट्रोल कर सकते हैं। तो मेरे चैनल पे बने रहिए और ये आप देख सकते हैं, इसमें इस प्रकार से आपको करना है। और जब प्लांट लगाएंगे तो ज़्यादा बारीक नहीं करना है सॉइल को, इस प्रकार रफ रफली रखना होता है। इसमें क्या होता है, जब हम इस प्रकार से रखेंगे तो इसमें मॉइस्चर बना रहेगा देर तक। अगर आप बिल्कुल इसको बारीक कर लेंगे तो बारीक में धूप पड़ेगी तो मॉइस्चर एकदम ख़त्म हो जाएगा। तो ये सब कुछ आपको ध्यान रखना है। और बाकी हमारे आजकल हमारे जो फील्ड में ये काम तो चल ही रहा है, जो हम अपने ऑफ साइड का जितना भी स्पेस है उसको हम फिल कर रहे हैं प्लांट से। तो इस प्रकार आप कर सकते हैं। आप इसकी जगह पे नाशपाती की प्लांटेशन भी कर सकते हैं, हाइडेंस, एक तरह से हाइडेंस कर सकते हैं नाशपाती को भी। वो आपकी चॉइस है कि आपको क्या करना है। सेब के साथ साथ आपको इन इन सब चीज़ों की तरफ भी ध्यान देना चाहिए। ये फ्रूट्स भी बहुत अच्छे मार्केट में आपको रेट दिलवाते हैं।
तो आ, तो मैं अब इसके बाद जो हमारा प्लांट वो किस प्रकार से सर्वाइव करता है वो मैं अब आपको दिखाता हूँ। ये प्लांट है जो हमने पिछली साल लगाया था, ये आप देख सकते हैं, बहुत अच्छा सर्वाइव कर रहा है। और अब मैं आपको दिखाता हूँ ग्राफ्टेड। तो ये है जी हमारा ग्राफ्टेड प्लांट, ये यहाँ पे इसमें ग्राफ्टिंग हुई है। तो ये देखिए अब ग्राफ्टिंग के बाद का रिज़ल्ट, और ये देखिए ये हमारा सारा ऑफ साइड है। यहाँ पे हम अगर अब सेब लगाने की बात करें तो सेब लगाना बहुत ही मुश्किल है, हम लगा भी नहीं पाएंगे। तो यहाँ पे हमने प्लांट तैयार किया है ये, ये आप देख सकते हैं इसका प्लांट का प्रोग्रेस बहुत ही बेहतरीन। ये ऑफ साइड में हमने तैयार किया है। ये एक तरह से हाई डेंस है, प्लांट का हाई डेंस है। और ये आप देखेंगे कंट्रोल किस प्रकार से करने हैं, या ये आपको मैं जब आपसे प्रूनिंग की वीडियो शेयर करूँगा तो उस वक्त आपको अच्छे से पता चल पाएगा। तो आज के लिए आ, इतना ही। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपसे अपना जो मेरा एक्सपीरियंस है, जो मैंने जो मैं जो कुछ मैंने सीखा है उसे आपसे शेयर करना चाहता था। तो आने वाला जो समय है अब वो मैं आपको बताऊंगा कि अल्ट्रा हाई डेंसिटी की प्लांटेशन के वक्त हमें क्या ध्यान में रखना होता है और प्रूनिंग प्रूनिंग टेक्निक्स इसकी एक एक इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कीज़ है। तो आपको वो सीखना होगा कि प्रूनिंग किस प्रकार से करेंगे, कंट्रोल किस प्रकार से करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. Please like, share and subscribe करना ना भूलें। धन्यवाद।